बिजली का उत्पादन, पारेषण और वितरण। पारेषण और वितरण विभिन्न तरीकों से संदर्भित करता है, जिसमें जनरेटर से ग्राहकों तक बिजली पहुंचाई जाती है। एक बार ऊर्जा उत्पन्न हो जाने के बाद, इसे ग्रिड के रूप में ज्ञात बिजली के तारों की एक प्रणाली के माध्यम से घरों, व्यवसायों और उद्योग में ले जाया जाता है। transmission और distribution ग्रिड पर दो अलग अलग चरण हैं। transmission को समझना। ऊर्जा संचरण वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा बिजली उत्पादन स्थलों, जैसे बिजली संयंत्रों से उपभोक्ताओं के पास स्थित सबस्टेशनों तक पहुंचाई जाती है। पारेषण लाइनें लंबी दूरी तक फैली होती हैं, जिनमें बड़ी मात्रा में उच्च voltage ऊर्जा होती है। पारेषण लाइनों के भीतर ऊर्जा एक voltage पर प्रवाहित होती है, जो उपभोक्ताओं को सीधे वितरित करने के लिए बहुत अधिक है। नतीजतन ऊर्जा वितरक आमतौर पर घरों और व्यवसायों को वितरित करने से पहले प्रेषित बिजली के voltage स्तर को कम करते हैं। transmission लाइनों की पहचान उनके कद और संरचना से की जा सकती है। ये लाइनें लंबी होती हैं, आमतौर पर जमीन से 30 फीट ऊपर कई तार ले जाती हैं और लंबी दूरी तक फैली होती हैं। वितरण को समझना। वितरण प्रणाली ऊर्जा उत्पादन से उपभोक्ता तक वितरण प्रक्रिया के अंतिम चरण को चिन्हित करती है। बिजली वितरण प्रणाली पर एक voltage पर यात्रा करती है, जो आवासीय और कॉरपोरेट उपयोग के लिए उपयुक्त है। वितरण लाइनें उपभोक्ताओं द्वारा आसानी से पहचानी जा सकती हैं, क्योंकि वे आवासीय सड़कों के किनारे चलती हैं। वितरण लाइनों के माध्यम से वितरित बिजली का उपयोग बिजली के उपकरणों और अन्य आवश्यकताओं के लिए किया जाता है।